Namaskar friends, online tech सब कुछ हिंदी में एक बार फिर से आपका स्वागत है। लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए video को शुरू करते हैं। इस video में हम बात करने वाले हैं S B I C S P के कुछ नए अपडेट के बारे में। तो ये अपडेट जो है सर्वर के timing को लेकर के है और ये जो timing जो है परमानेंटली जो है अप्रूव्ड कर दिया गया है। तो ये सर्वर की timing को क्यों चेंज किया गया है और इससे जो है csp को क्या बेनिफिट मिलने वाला है, उसी के बारे में पूरा विस्तार पूर्वक इस video में बात करने वाले हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं। Video को शुरू करने से पहले आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो video के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि S B I C S P से रिलेटिव एंड सी एस सी से रिलेटिव कोई भी अपडेट आती है या कोई भी टेक्निकल प्रॉब्लम आती है तो मैं समय समय पर इस चैनल पे अपलोड करता रहता हूँ। चलिए video को शुरू करते हैं। अभी तक आपने जो भी सर्वर का timing का न्यूज़ सुना होगा या जो है सूचना सुनी होगी, वो केवल कुछ दिनों के लिए होता था, लेकिन अब जो है यहाँ पे हायर अथॉरिटी द्वारा जो है इसको एक्सेप्ट कर लिया गया है और उस timing को एक्सटेंड कर दिया गया है। अब जो हमारा सर्वर का timing था एट ए एम से लेकर के एट पी एम, अब उसको एक्सटेंड करके सेवन ए एम से लेकर के एट पी एम तक उसको एक्सटेंड कर दिया गया है। और ये जो timing है ये परमानेंटली जो है ये timing शिफ्ट कर दिया गया है। अभी तक जो भी सर्वर की timing change होती थी पहले शॉर्ट टाइम के लिए होती थी, कुछ दिनों के लिए होती थी और फिर से वो एट ए एम से और एट पी एम पे शिफ्ट हो जाती थी। लेकिन यहाँ पे अब जो है परमानेंटली जो है इसको सेवन ए एम से लेकर के सेवन पी एम तक इसको ओपन रहेगा हमारा S B I C S P का पोर्टल। और इसको जो है मेन रीज़न है इसको बढ़ाने का, तो ये भी है काफ़ी दिनों से जैसे कि हम जो है अपने सर्वर प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं, सभी csp ऑनर जो है S B I C S P portal पे वर्क करते टाइम जो है वर्कलोड ज़्यादा एकाएक बढ़ जाता है दोपहर के टाइम में, इससे जो है हमारा सर्वर काफ़ी डाउन हो जाता है, जिसके वजह से इस जो है timing को एक्सटेंड किया गया है। सर्वर की timing को बढ़ना csp के लिए बेनिफिट हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे जो है अपने टाइम के अकॉर्डिंग जो है csp जो है अपना वर्क जो है शेड्यूल कर सकते हैं, क्योंकि दोपहर में जिस तरह का सर्वर हमारे यहाँ प्रॉब्लम फेस करते हैं उसके वजह से बहुत सारे ऐसे नज़दीकी कस्टमर होते हैं जिनको हम सुबह में मूव करा सकते हैं अपने csp पोर्टल पे या अपने csp पे। तो इस तरह से जो है उनका हम वर्क ज़्यादा कर पाएंगे। और ख़ास तौर पे इसलिए भी बेनिफिट हमारे लिए होगा csp ऑनर के लिए, क्योंकि जो भी हमारे यहाँ आठ बजे से पहले कस्टमर आते थे इमरजेंसी बस, तो उनका हम ट्रांजैक्शन नहीं कर पाते थे।
जिसके वजह से वो कस्टमर जो है किसी प्राइवेट पोर्टल के अगल बगल प्राइवेट पोर्टल पे जाके अपना आधार से ट्रांजैक्शन कर लेते थे। अब उन सभी कस्टमर को जो है अपने हम csp पे मूव करा सकते हैं अपने न्यू timing शेड्यूल के हिसाब से। तो इस video में इतना ही। अगर आपको video थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो video को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो video के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि S B I C S P से रिलेटिव एंड सी एस सी से रिलेटिव कोई भी अपडेट आती है तो मैं समय समय पर इस चैनल पे अपलोड करता हूँ। साथ में अगर आपने हमारे ब्लॉग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैंने उसका जो है लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया हूँ, आप जाके हमारे ब्लॉग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में जो है हमारे ब्लॉग चैनल को भी सपोर्ट कर सकते हैं। कृपया आप हमारे ब्लॉग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपना सपोर्ट प्रदान करें। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद। मिलते हैं आपको नेक्स्ट video में इसी तरह के महत्वपूर्ण अपडेट के साथ csp से रिलेटिव एंड सी एस सी से रिलेटिव।